निधि सलारिया ब्लेसिंग टीम दिल्ली से REVATI DEVI जी द्वारा लिखित ASCENSION ऑडियो 8 में आगे कुछ प्रश्नों को विस्तार पूर्वक समझेंगे। जैसे असेंट होना क्या है, इसे हम अभी तक समझते आए हैं। हम में से कुछ लोग असेंट होकर फिफ्थ डायमेंशन में पहुँच चुके हैं और कुछ उस ओर बढ़ रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यह फिफ्थ डायमेंशन है क्या? यह कुछ और नहीं, हमारे मन की शून्य स्थिति है। जब आपका मन विचारों से मुक्त हो जाता है, तब आप इस शून्य स्थिति को प्राप्त करते हैं, फिफ्थ डायमेंशन में आते हैं। परंतु बहुत से लोग अभी भी इस स्थिति में नहीं आना चाहते, क्योंकि वह द्वंद्वत्व की बेड़ियों में अपनी मर्जी से जकड़े हुए हैं। वो इन बंधनों को खोलना ही नहीं चाहते। बहुत से लोगों के मन में और भी बहुत से प्रश्न हैं। आज हम उन्हीं प्रश्नों को समझते हुए उनके हल को जानेंगे। जैसे यह नया चर्च है तो चर्च के नाम से क्यों बुलाया जा रहा है? इसे नए तरीके से बनाना क्या सही है? हम किसी विषय को समझने के लिए उसके उपयोगी नाम का सहारा लेते हैं। अगर हम अंधेरा और उजाला से समझने की कोशिश करेंगे तो शब्दों में ही उलझ जाएँगे, पर जब चर्च के उदाहरण को लेकर चलेंगे तो हमें समझने में कठिनाई नहीं होगी। हम यह चर्च और नई चर्च को इस प्रकार समझ सकते हैं जैसे कि एक अंधेरे कमरे में प्रकाश लाने के लिए एक मोमबत्ती ही काफ़ी है। ठीक उसी प्रकार अपने अंदर के अंधेरे को दूर करने के लिए वो मोमबत्ती अपने अंदर जलानी होगी। नई चर्च और कोई नहीं, हम खुद ही हैं, आप सब हैं। इसीलिए कैंडल को बाहर नहीं, अंदर जलाएँ। अब यह प्रश्न उठता है कि दूसरे जो कह रहे हैं क्या उसका पालन करना चाहिए? क्या चैनलिंग करनी चाहिए? यह सवाल हमें दूसरों से नहीं, खुद से करना चाहिए, क्योंकि बाहर से मिलने वाले जवाब हमारी इच्छा के विपरीत भी हो सकते हैं। अपने रास्ते हमें खुद चुनने चाहिए हर सवाल का जवाब हमें अपने अंदर से ही मिलेगा, क्योंकि जो छात्र आपसे सीखने वाले हैं, उन्हें आप अपने अनुभवों के द्वारा ही Ascension की ओर ले जा सकते हैं। उनसे अनुभव साझा करने से आप में अद्भुत आत्मविश्वास जागृत होगा और विषयों को आप गहराई से समझा पाएँगे। आगे हमें ईसा, कृष्ण और बौद्ध की चेतना, यीशु बेन जोसेफ और सनंद की चेतना में क्या अंतर है, इसके बारे में जानने की भी जिज्ञासा होगी। अगर हम इसे गहराई से समझें तो सच में अंतर है। यीशु और सनंद की चेतना तब से धरती पर है जब मानव शरीर निर्मित भी नहीं हुआ था। जब जब धरती पर बड़े परिवर्तन होते हैं, तब चेतना में बड़े बदलाव के लिए वो आते हैं। जैसे अब युग परिवर्तन का समय है और इस धरती पर चेतना के रूप में उनकी आवश्यकता है, जबकि ईसा, कृष्ण और बौद्ध की चेतना परिवर्तन में सहायक भूमिका निभाती हैं। जैसे ऊर्जा कैसे लेनी है, किस काम पर लगानी है, किस तरह मदद करनी है, पहले हम चेतना को समझते हैं। चेतना किसी कार की तरह नहीं जिसकी रेस बढ़ाने से उसकी रफ्तार बढ़ जाएगी। यह भावों को समझने से बढ़ती है। यह एक निरंतर प्रक्रिया है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे हमें डीएनए के बारे में जानने की भी जिज्ञासा होगी कि पूर्वजों के डीएनए विमोचन से बच्चों के अंदर से भी क्या उसका विमोचन हो जाएगा? ऐसे प्रश्न हमारे मन में उठेंगे। हमें इसे इस प्रकार समझना होगा कि शुरुआत तो किसी को करनी ही होगी। जैसे बिना मिट्टी को छुए हम प्रकृति को नहीं समझ सकते, ठीक उसी तरह ओल्ड एनर्जी को अनुभव किए बिना न्यू एनर्जी में नहीं जाया जा सकता। न्यू एनर्जी में जाने के लिए पहला कदम हमें ही उठाना होगा। बाद में बाकी के लोग आपके शिष्य बनकर इसको अपनाएँगे। विमोचन की प्रक्रिया पहले हमसे शुरू होगी। कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ेगा, क्योंकि असेंशन का सफ़र पहले हमने शुरू किया है। आने वाले विद्यार्थियों के लिए मार्गदर्शक बनना होगा, ताकि वह हमारे अनुभवों को सुनते हुए आसानी से न्यू एनर्जी में आ जाएँ। हम कई बार सुनते आए हैं कि न्यू एनर्जी में जाना है, असेंड होना है, द्वंद्वत्व का विमोचन करना है, अध्यात्म में आगे बढ़ना है। यह सब तो ठीक है, पर हमारे निजी जीवन में रिश्ते बिखर रहे हैं, रिश्तों की अहमियत ख़त्म हो रही है, शादियाँ भी टूट रही हैं। यह सब क्यों? यह इसीलिए कि जब हम रिश्तों को लोगों के दृष्टिकोण से देखते हुए निभाते हैं तो खुश नहीं रह पाते। हमने कोई डील या एग्रीमेंट साइन नहीं किया है। ज़बरदस्ती के रिश्ते आपके जीवन को खुशहाल नहीं बना सकते। हम एक तरफ तो पूर्ण शांति, शून्य को पाना चाहते हैं, दूसरा खुद ही अशांति का कारण बने रहना चाहते हैं। जब तक आप चाहेंगे नहीं, होगा नहीं। निर्णय आपको ही करना है। जो भी आपको अशांत करते हैं, आपकी अशांति का कारण बनते हैं, उन्हें अपने जीवन से जाने दीजिए। यही सही है। जब हम ओल्ड एनर्जी का विमोचन करते हैं तो थोड़ी कठिनाई होती है, पर न्यू एनर्जी में यह बिल्कुल सही है। हमें बस खुद पर विश्वास रखते हुए आगे बढ़ना होगा। धन्यवाद।